Hello student, welcome to YouTube study, myself Dinesh Yadav. आज की इस वीडियो में बात करेंगे यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश। और देखिए इंग्लिश में जो आपका Prose बुक है, Prose बुक से मैं पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की इस वीडियो में बताएंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। अगर इससे आप तैयार कर लेते हैं तो आपको हाफ ईयरली एग्जाम में भी मदद मिल सकता है और बोर्ड एग्जाम में तो काफी ये पूछा ही जाएगा। तो आपको मैं बता दूं, देखिए Prose बुक में जो आपका क्वेश्चन बनेगा उसमें से शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आएंगे, मतलब कि छोटा प्रश्न होगा और उसका आंसर शॉर्ट में देना होता है। तो आज की इस वीडियो में देखिए दो चैप्टर से क्वेश्चन बताएंगे, द लास्ट लेसन वाला चैप्टर से दो क्वेश्चन बताएंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद देखिए जो आपका अगला चैप्टर है लॉस्ट स्प्रिंग, इस चैप्टर से तीन क्वेश्चन बताएंगे, आप देख सकते हैं, और काफी इंपॉर्टेंट तीनों क्वेश्चन होने वाला है और साथ में इसका आंसर भी आपको याद करा देंगे। तो चलिए शुरू से एंड तक बने रहिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं। ऐसे ही सारा सब्जेक्ट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं, देखिए शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी कि ये क्वेश्चन आपको Prose से शॉर्ट आंसर टाइप पेपर में पूछा जाएगा। और द लास्ट लेसन वाला चैप्टर से दो क्वेश्चन अभी बताता हूं। पहले नंबर देखिए, यहाँ फर्स्ट नंबर जो क्वेश्चन लिया गया है क्या कह रहा है कि what did M Hamel say when Franz reached to the school. इसका मतलब कह रहा है कि जब फ्रांज स्कूल में गया तो एम हैमेल ने क्या कहा, ठीक है। अब इसका आंसर देखिए यहाँ पर याद कर लेना है साथ में ही, ठीक है। देखिए when Franz reached to the school मतलब कह रहा है कि M Hamel saw him and said very kindly to go to his place quickly and they had been beginning without him. इसको समझिए हिंदी में क्या कह रहा है कि when Franz reached to the school, जब कौन मतलब कि जब फ्रांज हैमेल की स्कूल में पहुंचा, जब फ्रांज हैमेल की स्कूल में पहुंचा तो उसने उसे देखा और बहुत कृपा करके कहा कि जल्दी से अपने स्थान चले जाओ, और वे उसके बिना शुरू हो गए, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका पहला आंसर, काफी इंपॉर्टेंट है, इसको टिक लगा लीजिएगा, वीआईपी क्वेश्चन है ना। और इसके बाद अगला क्वेश्चन इसी चैप्टर का अच्छे से तैयार कर लीजिए और इसका PDF अगर चाहते हैं तो PDF डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, तो वहां से जाकर के टेलीग्राम ज्वाइन होना, वहीं पे Whatsapp Group का लिंक मिलेगा, वहां पे ज्वाइन हो जाएंगे, वहीं पे सेंड कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन क्या कर रहा है कि what did Franz think about the pigeons, and दो क्वेश्चन पूछा और व्हाई। क्या कह रहा है कि फ्रांज ने कबूतरों के बारे में क्या सोचा, यानी कि फ्रांज ने कबूतरों के बारे में क्या सोचा, वाई और क्यों सोचा। तो इसका आंसर कैसे देना है यहाँ पे ध्यान से देखिए। Franz thought about the pigeons that if they German, देखिए German would make them sing अब देखिए इन जर्मन, ठीक है, अब इतना का पहले अर्थ समझ लीजिए। कह रहा है इसमें कि फ्रांस ने कबूतरों के बारे में सोचा कि अगर वे उन्हें जर्मन जाएंगे, मतलब जर्मन जाएंगे। He thought so when he heard the pigeons cooed very low on the roof. इसका मतलब कि उसने ऐसा सोचा जब उसने सुना कि कबूतर छत पर बहुत नीचे आ गए हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को अच्छे से तैयार कर लेना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है for board exam and half yearly exam के लिए, ठीक है। तो ये इस चैप्टर का the last lesson का दो क्वेश्चन मैंने बताया। अब इसके बाद अगला चैप्टर जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे कौन सा चैप्टर है, लास्ट स्प्रिंग। इस चैप्टर से देखिए तीन क्वेश्चन बताएंगे, तीनों को अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है। देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि who was Mukesh, Mukesh कौन था, where did he belong and what was his ambition, ठीक है। इसका मतलब कि मुकेश कौन था और वह कहाँ, कहाँ था और उसकी महत्वाकांक्षा क्या थी, ठीक है। तो इसका आंसर यहाँ पर देखेंगे क्या कर रहा है कि Mukesh was a young boy belonging to the bangle making family from Firozabad, ठीक है। अब यहाँ पर फुल स्टॉप है। इसका मतलब क्या कर रहा है कि मुकेश फिरोजाबाद के चूड़ी बनाने वाले परिवार का एक छोटा सा लड़का था। अब देखिए his ambition was different from his family as he wanted to become a motor machine, ठीक है। इसका मतलब कि उसकी महत्वाकांक्षा उसके परिवार से अलग थी क्योंकि वह एक मोटर मशीन बनाना चाहता था, ठीक है। अब देखिए इसको अच्छे से टिक लगा लीजिए और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें सेलेक्ट करके लाया गया है, तो आप समझ सकते हैं बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन इसी चैप्टर का है, four number, if is his karma his destiny who said his and why. देखिए क्वेश्चन दो क्वेश्चन किया है, एक ही, एक ही क्वेश्चन में दो टाइप से क्वेश्चन कर दिया है। इसका मतलब क्या कह रहा है कि it is the कर्म, इसका मतलब क्या कह रहा है कि यह उसका कर्म ही उसकी नियति है जिसने यह कहा और क्यों कहा, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है तो इसका आंसर देना है कैसे कि it is his karma his destiny Mukesh grandmother said this because she has watched her own husband go blind with the dust from polishing the glass of Bengal, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझ लीजिए, इसका क्या कह रहा है अर्थ, it is the कर्म, यह उसका कर्म है, his dishonesty, डिस्टेनिंग उसकी नियति। मुकेश ग्रैंड मदर सेड, मुकेश की दादी ने ऐसा कहा इसलिए, because मतलब इसलिए क्योंकि, क्योंकि उसने अपने प्रति अपने प्रति को चूड़ियों के गिलास को चमकाने से धूल से अंधा हो, आधा होते देखा। तो इस क्वेश्चन का आंसर इतना हो जाएगा। तो इसको टिक कर लीजिए अच्छे से। इसका अगर PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहां से इसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। और देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, ध्यान से देखिए, इसी चैप्टर का है ये भी five number question. Why did Saheb and other rag pickers, देखिए rag pickers not wear chappals. अब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, what excuse did they give for it. इसमें दो क्वेश्चन किया है एक ही क्वेश्चन में। इसका मतलब क्या कर रहा है कि साहेब और अन्य कूड़ा बीनने वाले चप्पल क्यों नहीं गए, मतलब क्यों नहीं गए। अब उन्होंने उसके लिए क्या बनाना दिया, मतलब उस, उन्होंने उसके लिए क्या बना दिया है। इसके आंसर देखिए इसका कि Saheb and other rag pickers did not wear chappals because it's their tradition to wander barefoot and they did not like to wear also. इतना का पहले और समझिएगा आप लोग। देखिए साहेब और अन्य कूड़ा बीनने वाले चप्पल्स कहाँ नहीं जाते थे, मतलब कहाँ नहीं जाते थे, क्योंकि नंगे पांव घूमना उनकी परंपरा थी और उन्हें का, मतलब कहा भी, कहना भी क्या था, पसंद था। अब देखिए इसके बाद यहाँ से they excused that their mother did not give them from the shelf. उन्होंने बहाना किया कि उनकी माँ ने उन्हें सेल्फ से नहीं रखा। तो इस क्वेश्चन का इतना आपको रिप्लाई करना है, इस क्वेश्चन का इतना जवाब देना है। और जितने भी मैंने क्वेश्चन अभी बताया है इसको अच्छे से एक दो बार वीडियो को देखिए, अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ताकि बोर्ड एग्जाम में देखिए कोई भी क्वेश्चन आए तो आप छोड़ करना है। अच्छा स्कोर करना है तो मेरी एक एक वीडियो को देखते रहिए डेली, आप 90% स्कोर कर सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में न्यू चैनल का लिंक है, उसको सब्सक्राइब कीजिए, टेलीग्राम का लिंक है वहां पर जुड़ जाइए, और Whatsapp Group का लिंक है वहां पर जुड़ जाइए।